हेलो दोस्तों, आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ एक उपन्यास, बहरूपिया संन्यासी। आइए सुनते हैं भाग एक। आज शीलानाथ बाबू ने एक सपना देखा। सपने में कुलदेवी उनसे कह रही थी, तुम्हारे घर एक पुत्र जन्म लेगा। वह अपने कुल खानदान और औराही हिंगना गांव ही नहीं, बल्कि समस्त कोसी मिथिला अंचल की संस्कृति, चेतना, भाव, भाषा को यूं अभिव्यक्त करेगा कि समस्त हिंदी साहित्य खिल उठेगा। दमन, शोषण, उत्पीड़न के खिलाफ वह एक हाथ में कलम और दूसरे हाथ में बंदूक थामे रणभूमि में अजय योद्धा बना रहेगा। अग्रतः सकलम शास्त्रम पृष्ठम सशरम धनो। शीलानाथ बाबू ने सपने में कुलदेवी से पूछा, माँ, ऐसा यशस्वी पुत्र मेरे घर कब जन्म लेगा? कुलदेवी ने कहा, इसी वर्ष के अंत में फाल्गुन महीने के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि को तुम्हें पुत्र प्राप्त होगा। सपना सच हुआ। उन दिनों शीलानाथ बाबू गांधी जी के असहयोग आंदोलन में व्यस्त रहा करते थे। खेती गृहस्थी कुछ थी, पर घर की आर्थिक स्थिति कुछ ठीक नहीं थी। पुत्र के जन्म के वक्त उन्हें ऋण लेना पड़ा। उस दिव्य बालक का जन्म फाल्गुन महीने की कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि संवत 1977 तदनुसार 4 मार्च 1921 ईस्वी को हुआ। जन्म के छठे दिन गौवा गिरामिन के लिए भोज भात का प्रबंध किया गया। नामकरण संस्कार में बालक का नाम रखा गया फनीसर। बाद में वह इस देश दुनिया में फणीश्वर नाथ रेणु के नाम से विख्यात हुए। भाग दो। बालक फणीश्वर नाथ अकेले गाछी की ओर चल पड़ते हैं। जेठ महीना के अंतिम दिनों में आम भी पकने लगता है और जामुन भी। गाछी में आम, जामुन और कटहल के बहुत सारे पेड़ हैं, फलों से लदे हुए। फलों से लदा हुआ गाछी मनीश्वर फणीश्वर का मन मोह लेती है। खासकर काला काला जामुन गाछ से धब धब गिरता है और फणीश्वर नाथ रेणु उसे चुन चुन कर खाते हैं। गाछी में आम के पेड़ों के अलग अलग नाम हैं। खटकी, सिनुरिया, धुनिमा, केलमा, बम्बैया, सिफिया, सुकुल, सब रंग के आकार और स्वाद में भी अलग। जामुन के पेड़ पर कई पंछी जामुन भोज कर रहे हैं। फणीश्वर नाथ पेड़ के नीचे खड़े होकर गुहार लगा रहे हैं। मैनी का बच्चा सुरीलिया गे, दू गो जामुन गिरा, कच्चा गिरैबे त मारबो गे, दू गो पक्का गिरा। पूर्व दिशा में आसमान में काले काले बादल चढ़ते जा रहे हैं। पाट के पौधों की हरियाली बढ़ती जा रही है। बारिश की भूमिका बांधते ये काले बादल ठंडी हवाओं के साथ आसमान में पूरब से पश्चिम की ओर भागे जा रहे हैं। गाछी में चिड़ियों की चहल पहल बढ़ गई है। फणीश्वर नाथ जामुन के गाछ पर टकटकी लगाए हैं।
ई कोयली सब पाकल जामुन खा जाएगी। फणीश्वर नाथ इस बार कोयली से गुहार लगाते हैं। कोयली का बच्चा सुर लिया गे, दू गो जामुन गिरा। कच्चा गिरी बेता मार बोगे, दू गो पक्का गिरा। हवा तेज होती जा रही है। काले काले बादलों से गिरी गाछी फणीश्वर नाथ को डरा रही है। हवा का तेज झोंका फणीश्वर को धकेले जा रहा है। सैकड़ों जामुन फणीश्वर के आसपास गिरे। धप धप फट फट। कुछ जामुन उसके सिर और कंधे पर भी गिरे। कुछ जामुन उसके सिर और कंधे पर भी गिरे। जल्दी जल्दी जामुन चुनकर वह एक जगह जामुन के पेड़ के निकट जमा कर रहा है। बीच बीच में जामुन खा भी रहा है। आंधी बहुत तेज हो गई। आंधी का एक और झोंका आया। जामुन के गाछ की एक मोटी डाली टूटकर फणीश्वर के सामने गिरी। झड़क धराम। फणीश्वर चीख पड़ा, बाप रे, अभी माथा पर गिर जाता तो। चुने हुए जामुन को छोड़कर वह घर नहीं जाएगा। केला के पत्तल पर फणीश्वर नाथ ने जामुन को समेटा और दौड़ते हुए घर पहुँच गया। अपनी दादी को जामुन थमाकर उसने अपनी जीभ दादी को दिखाया। जमुनिया जीभ। गाछी में जामुन की डाली गिरने वाली खबर सुनकर दादी ने फणीश्वर को गले से लगा लिया। पूर्णिया ज़िले के औराही हिंगना गाँव का बालक फणीश्वर नाथ अपने पिता शीलाला नाथ मंडल और अपनी माँ पानो देवी से अधिक अपनी दादी को मानता है। वह नहाने चला गया। स्कूल भी तो जाना है। भाग तीन। गाँव के स्कूल में फणीश्वर तीसरे दर्जे में पढ़ता है। स्कूल में सिर्फ़ दो खपड़ैल कमरे हैं। वर्ग वर्ग एक से लेकर पाँच तक के सभी विद्यार्थी एक कमरे में बैठते हैं और दूसरे कमरे में ऑफ़िस है। आज कुछ कुल चौंतीस बच्चे उपस्थित हैं। आठ साल का फणीश्वर नाथ तीसरे दर्जे में ही है, लेकिन वह बिना हिज्जे लगाए बेधड़क पढ़ता है। बारह साल का लाल मनोहर चौथे दर्जे में पढ़ता है, लेकिन उसे हिज्जे लगाकर भी पढ़ना नहीं आता। आज लाल मोहर अपने बस्ते में एक नई चमचमाती हुई किताब लेकर आया है। बस्ते से कई किताब निकालकर लाल मोहर अपने बगल में बैठे फणीश्वर नाथ को दिखाता है। अरे फनी सर, इस किताब को पढ़ो तो क्या लिखा है? फणीश्वर नाथ किताब देखकर पूछता है, कहाँ से लाई ये किताब? लाल मोहर फणीश्वर नाथ की आँखों में झांकता हुआ कहता है, कहीं से लाया, तू पढ़कर तो बता, लिख क्या है, लिखा क्या है इसमें?
फणीश्वर नाथ किताब पर नज़र डालते हुए पढ़ते हैं। पिता का पत्र, पुत्री के नाम, लेखक जवाहरलाल नेहरू। किताब के कवर पर एक रंगीन चित्र में एक गांधी टोपीधारी वयस्क पुरुष और उसके साथ दस बारह साल की एक अत्यंत सुंदर किशोरी लड़की का चित्र। फणीश्वर नाथ उस चित्र को देर तक निहार कर बोल उठता है, अपरूप रूप। लाल मोहर पूछता है, अपरूप रूप कौन है? फणीश्वर नाथ अचकचा जाता है, कोई नहीं। यह टोपी वाला आदमी जो जवाहरलाल नेहरू है, लेकिन इस इंग्लिश परी को मैं नहीं जान नहीं चिन्हता हूँ। लाल मोहर उत्सुक होकर पूछता है, तू जवाहरलाल नेहरू को चिन्हता है? कौन है जवाहरलाल? फणीश्वर नाथ उसे समझाता है, मेरे बाबू के पास बहुत सारी किताबें हैं, सरस्वती, चांद, हिंदू पंच, माधुरी, सुधा, उसमें जवाहरलाल का भी फोटो है, इसलिए चिन्ह गया। लेकिन यह अपरूप रूप इंग्लिश परी। तभी क्लास में स्कूल के इकलौते गुरुजी आते हैं। वे हाजिरी लेने के बाद पढ़ाने लगते हैं, परंतु फणीश्वर नाथ का मन बार बार लाल मोहर की किताब वाली इंग्लिश परी पर अटक जाता है। अपरूप रूप। फणीश्वर नाथ ने तय कर लिया है, इस इंग्लिश परी का फोटो घर लेकर जाएगा और वह बाबूजी को दिखाएगा जरूर कि यह कौन है। छुट्टी होने के थोड़ी देर पहले लाल मोहर गुरुजी से पाँच मिनट मांगकर बाहर जाता है। फणीश्वर नाथ चुपके से लाल मोहर की किताब का कवर फाड़कर इंग्लिश परी का फोटो निकालकर अपने बस्ते में रख लेता है। लाल मोहर के आते ही छुट्टी की घंटी बज जाती है। बेखबर लाल मोहर अपना बस्ता उठाकर घर की ओर भागता है। घर पहुंचकर फणीश्वर नाथ देखता है कि उसके पिता शीलानाथ मंडल और उसकी दादी दरवाजे पर बैठकर बात कर रहे हैं। अपने बस्ते से फोटो निकालकर अपनी उंगली से इंग्लिश परी की ओर इशारा कर फणीश्वर नाथ पूछता है, बाबूजी ई कौन है? शीलानाथ मंडल फोटो की ओर गौर से देखते हुए कहते हैं, यह तो नेहरू जी की बेटी इंदिरा प्रियदर्शनी है। क्यों, क्या बात है? फणीश्वर अचकचा जाता है, बात कुछ नहीं, इसे नहीं चिन्हता था इसलिए पूछा। फणीश्वर की दादी अपने बेटे शीलानाथ मंडल के हाथ से फोटो लेकर देखती है, बड़ी सुंदर लड़की है। शीलानाथ मंडल मुस्कुराते हैं, कहते हैं, सुंदर है इसीलिए तो तुम्हारा पोता। दादी फणीश्वर की चुटकी लेती हुई पूछती है, क्यों रेनुआ, इससे ब्याह करोगो?
फणीश्वर नाथ अपनी दादी के हाथ से फोटो झपट लेता है। हमको ब्याह नहीं करना है। फोटो लेकर वह घर के भीतर चला जाता है, लेकिन हमेशा उसका ध्यान इंग्लिश परी के अपरूप रूप पर ही टिका जाता है। अगले दिन फणीश्वर नाथ जब विश्वविद्यालय पहुँचता है तो क्लास के गेट पर ही एक लाल मुहर। अगले दिन फणीश्वर जब अगले दिन फणीश्वर जब विद्यालय पहुँचता है तो क्लास के गेट पर ही लाल मुहर उसे रोक, रास्ता रोके खड़ा मिलता है। किताब वाली फोटो तुमने चुराई है? लाल मोहर ने पूछा। चुराई नहीं, लिए है, फणीश्वर ने अकड़ कर कहा। तो लाओ, लाल मोहर गुर्राया। नहीं दूंगा, क्या कर लोगे? फणीश्वर ने चिढ़ाया। अब लाल मोहर ने खुली धमकी दी, फोटो देना पड़ेगा, नहीं तो मारते मारते मुंह फुला देंगे। लाल मोहर ने फणीश्वर की कमीज का कॉलर पकड़कर उसे जमीन पर पटक दिया। फणीश्वर चिल्लाया, साला छोड़, नहीं तो। फणीश्वर जल्दबाजी में अपने बस्ता से टीन का किनारा वाला स्लेट निकालकर लाल मोहर के माथे पर जोर से मारता है। लाल मोहर के माथे से खून बहने लगता है। खून बहता देख फणीश्वर अपना बस्ता संभालता है और नौ दो ग्यारह हो जाता है। दोस्तों, आगे की कहानी, दोस्तों आगे का भाग हम अगली वीडियो में सुनेंगे। Thank you for listening.